हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेके आया हूँ, एक न्यू न्यूज़ लेके आया हूँ। जो भी कैंडिडेट ssc je की तैयारी कर रहे हैं, staff selection commission junior engineer की जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही होगा आप सभी लोगों के पेपर आने वाला है नवंबर में 14 से लेकर 16 के बीच में इन्होंने शेड्यूल्ड कर रखा है, उसी तारीख को होगा, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड वैकेंसी से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन है जिससे कि आप सभी लोगों को मोटिवेशन मिल सके। जैसे कि सब लोगों को पता होगा लास्ट टाइम 2021 में कोई भी VACANCIES आउट नहीं हुई है ssc je के द्वारा, ठीक है। तो लास्ट ईयर की जो VACANCIES होंगी वो आगे VACANCIES काउंट होंगी या नहीं होंगी, उन सभी लोगों के लिए RTI लगा लेते हैं लोग। तो वही मैं आपको बताने आया हूं कि CPWD एक आपका डिपार्टमेंट है, सेंट्रल वर्क पावर डिपार्टमेंट करके एक डिपार्टमेंट है जो कि ssc के अंडर में आता है। ssc je के थ्रू ही उसकी VACANCIES फिल होती हैं। तो उसी से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन है। दूसरी इन्फॉर्मेशन, जो लास्ट टाइम आपकी ssc je के थ्रू जो recruitment हुआ था उनमें से कितने स्टूडेंट्स ने अपना फाइनल सिलेक्शन लिया था, ठीक है। कुछ स्टूडेंट होते हैं किसी का गेट में आ गया, किसी का कहीं और आ गया, तो उनकी वजह से नहीं जा पाते। तो 288 VACANCIES थी CPWD में लास्ट टाइम, उसमें से कितने लोगों ने, सॉरी बीआरओ में कितने लोगों ने सिलेक्शन लिया था, मैं लास्ट टाइम की बात कर रहा हूँ, यानी कि 2019 वाले की बात कर रहा हूँ, क्योंकि उसी का भी फाइनलाइज हुआ है, ठीक है दोस्त। चलो फिर मैं आगे बताता हूँ क्या क्या मेंशन कर रखा है और कितनी VACANCIES एक्सपेक्टेड है इस बार। देखो मैंने लास्ट टाइम भी बोला था, लास्ट वीडियोज़ में, मैं लगातार वीडियोज़ में बोलता चला आ रहा हूँ दोस्त, ssc je को सीरियसली लो, वरना ये सीरियस कर देगा। इस बार इतनी VACANCIES आने वाली हैं, फिर आप माथा पकड़ के बैठे रहोगे दोस्त यार इस बार तैयारी कर लेता तो मतलब मौज आ जाती। तो दोस्त हाँ मौज आ जाएंगी इस बार अगर आप तैयारी करोगे तो, क्योंकि अप्रॉक्सीमेटली 18 से लेकर 19,000 के बीच में VACANCIES हैं इस बार ssc je में। मैं इतना तो डेटा बता रहा हूँ, ज़्यादा भी हो सकती हैं, कुछ कम भी हो सकती हैं, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली इतनी ही होने वाली हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। देखो नो डाउट 10,000 अकेली सिविल पे ही डोमिनेटेड होंगी, लेकिन बची कुछ ही रिमेनिंग VACANCIES तो इसके लिए आएंगी। चलो मैं दिखाता हूँ आपको इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए, चलो मैं दिखाता हूँ आपको क्या क्या दे रखा है। देखो CPWD की मैं वैकेंसी दिखा देता हूँ पहले आपको क्या क्या मेंशन है। देखो ये है एक RTI जो कि 30/6/2022 को इन्होंने रिप्लाई दिया है। ग्यारह हज़ार निन्यानवे post of JE civil and 406 post of JE electrical are vacant in CPWD। समझ रहे हो, 1200 VACANCIES तो सिर्फ और सिर्फ जेई सिविल में वेकेंट है और पाँच चार सौ के आसपास इलेक्ट्रिकल में वेकेंट है, ठीक है, CPWD में। अभी मैकेनिकल का डेटा नहीं है, लेकिन मैकेनिकल में ज़्यादा नहीं होंगी, उसका तो क्या ही सोच के चलना, क्योंकि CPWD में मैकेनिकल की VACANCIES आती हैं नो डाउट, लेकिन ज़्यादा बंच में नहीं आती, सिविल की ज़्यादा आती है। तो 1200 VACANCIES अकेली जेई सिविल की हो गई, सोच रहे हो। तो 1200 में से अगर ये आधी भी इस बार रखेंगे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि जितनी वेकेंट होंगी वो सारी की सारी भर लेते हैं, नहीं भरते हैं, लेकिन अगर इसकी आधी भी रखेंगे, 1/3 भी रखेंगे, मैं तो ये इवन बोल रहा हूँ, तो 400 VACANCIES तो CPWD की ही हो जाएंगी। और बीआरओ की भी मैंने दिखाई थी जिसमें 200-300 के आसपास वैकेंसीज वेकेंट थी, एमईएस की दिखाई थी जिसमें इन्होंने 900 का अध्याचन भेजा था, ठीक है। तो वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा हैं, उसी मात्रा में अगर ये थर्ड वन थर्ड भी उनकी वैकेंसीज रखेंगे तो बहुत वैकेंसीज हो जाती है। इसलिए तैयारी करना शुरू कर दो। जिस किसी का नॉट वेरीफाइड लिख के आ रहा है ssc je में, डोंट वरी, कोई चिंता करने की बात नहीं है। जैसे ही आपका नोटिफिकेशन, जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आउट होगा, उसी दिन आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कोई भी देखो फॉर्म कैंसिल होते हैं लेकिन बहुत कम मात्रा में आपके फॉर्म कैंसिल होते हैं, ठीक है। तो चलो और आपको दिखाता हूँ क्या दे रखा है यहाँ पे। देखो ए, एक और RTI है जिसमें लिखा हुआ है how many JE civil vacant will be release through vacancies release through SSC JE 2022। तो उसका रिप्लाई आया था vacancies for JE exam 2022 have not been finalised yet. अभी फाइनलाइज नहीं होगी, वो तो जाहिर सी बात है। Is the total number of vacancies of JE civil 2021 2022 will be merged. देखो दोस्त, पिछली बार की 2021 में कोई रिक्रूटमेंट नहीं आया था, तो 2021 और 22 को क्या मर्ज करेंगे? तो उसका रिप्लाई है यस, डेफिनेटली यस। उसमें तो भैया रिप्लाई में यही करना था इनको। तीसरी वाला है, तीसरा जो क्वेश्चन है, how many JE civil candidate have joined the department through SSC JE 2018 exam out of total, ठीक है। तो कितने लोगों ने ज्वाइन किया था? तो 196 candidate have joined the post of JE civil out of 288। तो मतलब 100 कैंडिडेट के आसपास, 80 कैंडिडेट के आसपास आपके लोगों ने ज्वाइनिंग नहीं ली है, तो वेकेंट रह गई वैकेंसीज उसी टाइम पे भी, ठीक है। तो ये हो गया जेई सिविल की 2018 वाले डेटा की बात है। अब आगे जो आएंगी तो वैकेंसीज तो जाहिर सी बात है दोस्त बढ़ के आएंगी इस डेटा के अनुसार। अगर देखो वैकेंसीज, अगर मैं बता रहा हूँ, अगर बता रहा हूँ बाई चांस अगर 1100 1200 सिविल में आ गई और इतनी ही वैकेंसीज अगर 500 या 600 भी मान लो, 700 भी मान लो, इतनी वैकेंसीज अगर सिविल और मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए आ गई तो दोस्त बहुत बड़ी बात है ये, क्योंकि लास्ट टाइम तो टोटल वैकेंसीज ही 800 निकली थी। तो इसीलिए प्रिपरेशन बहुत अच्छी करो, कट ऑफ भी नीचे चली जाएगी इसी कंटेस्ट में, क्योंकि देखो इस बार फॉर्म भी कम पड़े हैं। जैसे मैं RTI डाल दूंगा, अभी मैंने RTI डाली नहीं है कि टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने ने फॉर्म भरा है, मैं डेफिनेटली डालूंगा उसके लिए, आज ही डाल दूंगा इवन। और जैसे कोई अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा कि भाई साहब इतने लोगों ने फॉर्म फिल किया है, जिससे कि आपको और मोरल अप होगा। वैसे तो ऐसा है नहीं है, जो भी प्रिपरेशन करेंगे लोग जो वेल कॉन्फिडेंट है अपने पेपर को लेके, उनने तो ज़रूर ही भरा होगा, तो उनके लिए तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है आपको कि भैया के मतलब कम ही फॉर्म पढ़ेंगे नहीं पढ़ें, लेकिन ये एक मेंटल लेवल के लिए बढ़िया रहता है, ठीक है। I think आपको समझ में आ गया कि तैयारी ज़रूर करनी और ज़रूर ही करनी है। जो भी फोकस करके चल रहे थे HPCL को, बी ई बी टेक वाले लोगों की बोल रहा हूँ, HPCL को फोकस करके चल रहे थे वो इस पर भी फोकस कर सकते हैं, क्योंकि सिलेबस सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है उसमें आपका जी के आता है, रीजनिंग आता है, सेम सा ही मान के चलो, ठीक है। तो I think आपको समझ में आ गया। और किसी भी डाउट के लिए प्रीवियस ईयर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम पे, और रिजल्ट्स तक डॉट इन दोनों साइट पे प्रोवाइड करा दूंगा। रिजल्ट्स तक डॉट इन पता ही होगा, नई साइट ओपन किया आप सभी लोगों के लिए, तो उसको जाके विजिट करना। क्या है results, R E S U L T S तक टी ए के डॉट इन, ठीक है। नई साइट है जिस पे आपको प्रीवियस ईयर मिलेंगे और आपके नोटिफिकेशन मिलेंगे, बी बी टेक से रिलेटेड, डिप्लोमा से रिलेटेड, आई टी आई से रिलेटेड, non technical भी मिलेंगे वहाँ पे, तो बहुत कुछ मिलेगा। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आई थिंक आपको समझ में आ गया, और अपनी प्रिपरेशन जारी रखना और मचाते रहना, जहाँ भी रहो पढ़ाई करते रहो, ठीक है। और हर नोटिफिकेशन मेरा जिम्मा। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।